आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solutions पाओ। Download now.
Hello students, यहाँ क्वेश्चन गिवन है। क्वेश्चन में कह रखा है कि एक बॉल को थ्रो किया जाता है up at an angle with the horizontal, ठीक है। फिर कहा जा रहा है कि then the total change of momentum, ठीक है, जो टोटल चेंज मोमेंटम क्या क्या है, by the instant it returns to the ground, ठीक है, जिस इंस्टेंट पे वो ग्राउंड पर रिटर्न करेगा तब, ओके। तो पॉइंट हमारे यहाँ पे क्या है कि जस्ट लाइक सपोज करिए कि ये मेरा एक्सिस है, वाई और एक्स एक्सिस है, ठीक है। अब पॉइंट हमारे यहाँ पे क्या है कि एक बॉल को थ्रो किया गया, ओके, विथ मोमेंटम, विथ कुछ एंगल, ठीक है, एक एंगल के साथ में। जैसे मान लीजिए कि पॉइंट हमारे यहाँ पे क्या है कि एक बॉल को हमने इस पॉइंट से प्रोजेक्ट किया, ठीक है। सपोज करिए कि इसका वेलोसिटी इनिशियली you है और हॉरिजॉन्टल के साथ कुछ एंगल थीटा है, ठीक है। तो आपका ये एक प्रोजेक्टाइल पाथ को कवर करेगा और कुछ ऐसा बनेगा, ओके। अब अगर आप इसका दो कंपोनेंट ब्रेक करोगे एक्स और वाई में, तो एक्स में जो इसका कंपोनेंट होगा दैट विल बी व्हाट, तो आपका होगा you cos theta, और जो वाई में मेरा कंपोनेंट होगा वो क्या हो जाएगा, you sine theta होगा, ओके। और हम लोगों ने ये पढ़ रखा है कि एक्स में कंपोनेंट जो होता है थ्रू आउट कांस्टेंट होता है, तो फाइनली जब वो ग्राउंड पे भी पहुंचेगा तो इस वाले पॉइंट पे तो आपका you cos theta होगा, बट इसका जो नीचे वाला कंपोनेंट होगा वो आपका क्या हो जाएगा, you sine theta होगा, ठीक है, हमने ये पढ़ रखा है, ओके। तो पॉइंट क्या होता है हमारा कि अगर आप गौर से देखो तो आपका एक्स डायरेक्शन में जो वेलोसिटी है वो इनफैक्ट मैग्नीट्यूड भी नहीं चेंज कर रहा और डायरेक्शन भी नहीं चेंज कर रहा। एक्स में मतलब कि एक्स में ही है, तो आप कह सकते हो कि एक्स डायरेक्शन में हमारा क्या है, एक्स डायरेक्शन में मेरा वेलोसिटी जो है हमारा वो कांस्टेंट है। वेलोसिटी मतलब कि मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों आ गए उसमें, ओके। तो एक्स में जो मेरा एक्स डायरेक्शन में जो वेलोसिटी है मेरा कांस्टेंट है, तो जो चेंज इन मोमेंटम आएगा वो चेंज इन मोमेंटम सिर्फ किधर आ रहा है, वाई वाले में आ रहा है, क्योंकि वाई में मैग्नीट्यूड तो सेम है बट डायरेक्शन उल्टा हो गया है। शुरू में आपका अपवर्ड था, अब बाद में आपका डाउनवर्ड हो गया, ओके। तो अब जो मेरा चेंज इन मोमेंटम होगा डेल्टा पी जिसको कहूँगा, तो इसको लिख सकता हूँ फाइनल मोमेंटम माइनस का इनिशियल मोमेंटम, ओके। तो यहाँ से अगर अपन मैग्नीट्यूड वाइज बात करें तो मैग्नीट्यूड वाइज जो हमारा चेंज इन मोमेंटम आएगा उसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं, उसको लिख सकते हैं फाइनल। फाइनल वेलोसिटी तो हमारा ये है, तो ये जगह आपका मास इंटू का फाइनल वेलोसिटी तो निगेटिव में है, तो इसको लिख सकता हूँ माइनस का you sine theta, okay. और माइनस का हो जाएगा इनिशियल जो हमारा होगा वो हो जाएगा मास, और जो मेरा इनिशियल वेलोसिटी है that is u sine theta, okay. अब इसको अगर अपन सॉल्व कर ले तो ये वैल्यू कितना हो जाएगा, यहाँ से जो वैल्यू हमारा आ जाएगा डेल्टा पी वो आपका बराबर आ जाएगा, ये इसको सॉल्व करेंगे तो आपका आ जाएगा two M u sine theta के बराबर, क्योंकि माइनस साइन कैंसिल हो जाएगा जब मॉड के अंदर होगा तो, तो two M u sine theta के बराबर आ जाएगा, ठीक है। अब हम लोगों ने रिलेशन क्या पढ़ रखा है प्रोजेक्टाइल में कि टाइम ऑफ फ्लाइट जो होता है, टाइम ऑफ फ्लाइट मतलब कि पार्टिकल को फिर से जब हम लोगों ने प्रोजेक्ट किया है तो फिर से उसको वापस नीचे आने में कितना समय लगेगा, तो इसका फॉर्मूला होता है हमारा two u sine theta by g के बराबर, ठीक है।
तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पे कि यू इसको क्या कर रहा हूँ कि एम तो है हमारा, हमारे पास, यहाँ पे और क्या है, यहाँ पे और क्या है, तो एक है मेरा टू you sine theta है, ठीक है। तो मैं क्या कर रहा हूँ, जी से मैं डिवाइड कर रहा हूँ और जी से मैं क्या कर रहा हूँ, मल्टीप्लाई भी कर रहा हूँ, ओके। तो अगर आप यहाँ पे टर्म देखोगे तो ये वाला बन गया मेरा टाइम ऑफ फ्लाइट, और एम जी को अपन क्या कहते हैं, वेट कहते हैं। तो जो हमारा चेंज इन मोमेंटम आ जाएगा वो आपका हो जाएगा एम जी, मतलब कि वेट, किसका वेट, तो वेट आपका होगा बॉल का, वेट ऑफ बॉल, और ये इंटू का हो जाएगा two u sine theta by g को क्या लिख सकते हैं, तो इसको लिख सकते हैं अपन time of flight, okay, time of flight, total time of flight, okay. तो from option we can say कि जो आपका थर्ड नंबर का ऑप्शन है weight of the ball into का total time of flight, that is the correct option, okay, thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।